एबीसी न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं पिंकी मिश्र, नमस्कार। प्रस्तुत हैं आज के खास समाचा। मध्यप्रदेश के सबसे बड़े शासकिय महाविद्यालेय श्री अटल बिहारी वाजपी शासकिय कला एवं वानिज्य महाविद्यालेय में स्वतंत्रता दिवस धूंधाम से मनाया गया। प्राचार्य डॉक्तर अनूप व्यास ने ध्वजारोहन कर स्टाफ को संबोधित कि जनना मन एलनायक जयाह पारत बाग यवदातादाँ पंजाब्शिंग गुजारात माराथ रात्राविरुथ कल कंक का जनगन मंगल दायक जया हे भारत भाग विजाता जया हे जया हे जया हे जया हे जया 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 हे भारत 15 अगस्त 1947 को परादीन से स्वाधीन हुआ और ये स्वाधीनता हमें किस-किस रूप में प्राप्त है हमारी अभीविक्ती की आजादी के तोर पर हमारे मतादिकार के तोर पर हमारे रोजगार चुनने के और इस पूरे भारत वर्ष में हम कहीं पर भी जाकर रह सकें एसी आजादी हमको प्राप्त है ये ओनर डॉक्तर एसेस भाटिया और डॉक्तर दिनेश अगरवाल के नेत्रित्व में दिया गया डॉक्तर ममता चंद्रशेखर, डॉक्तर हरीश मिम्रोट ने विचार प्रकत किये आए ना कंद्रशेखर, ने प्रॉक्तर आए झाव्यूए फान कंद्र टॉक्तर ग्यावए तो मेरा अनुरोध है सभी आचारी गड़ों से आचारी कुल के सभी वरिष लोगों से कि जब भी समय मिलें वे अपने विशें से हट करके थोड़ा सा ये वीजारों पर उनकी अंदर कर दें उनकी मासुम भावलाओं में इस बात को अंकुरित करें कि कि लंबे संधर्श के ब जले हम फिदा जानोतं साथियों अब तुम्हारे हवाले वतं साथियों डॉक्तर रेनु सिन्हा और डॉक्तर श्रद्धा मालविया के मार्व दर्शन में छात्रों ने लगुनाटिका पेश की स्पोर्ट्स ओफिसर महिंद्र मिश्रा ने संचालन किया जीना है तो पत्थर बन के जीओ कभी तरास दिये गए तो पूजे जाओगे आभार माना प्रशासने का धिकारी डॉक्तर डीके गुप्ता ने इस अफसर पर कॉलेज का पूरा स्टाफ उपस्थित था सबने एक दूसरे को बधाईया दी आज के समाचार में बस इतना ही अगले बुलिटिन में फिर से हाजिर होते हैं तब तक के लिए आज्या दीजिए नमस्कार